नमस्ते दोस्तों, हैपीलिवेश में आपका स्वागत है गर्मी का मौसम शुरू हो रहा है इसलिए आज हम बनाने जा रहे हैं बेहत आसान और मज़ेदार मसाला चास ये गर्मी से राहत देता है, साथ ही पाचन क्रिया को भी सुधारता है अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी तो इसे जरूर लाइक कीजिए साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके गंटी के चिन्नों को दबाईए ताकि हमारी आने वाले रेसिपी आपतात आसानी से पहुंचे रेसिपी पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट happilywes.com को विजिट कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए सामक्री की सूची आप यहां देख सकते हैं मसाला चास बनाने के लिए पानी के अलावा बाकी सारी चीजों को एक साथ ब्लेंड कर लेंगे अगर आप चास में कम तीखा पान चाहते हैं तो हरी मिर्च और काली मिर्च का इस्तिमाल कम करें या ना करें चास बनाने के लिए हम ठंडे धही का इस्तिमाल करेंगे सारी चीज़े अच्छी तरह से ब्लेंड हो गई हैं अब हम इसमें पानी मिलाएंगे दोस्तों मैंने यहां मटके का ठंडा पानी इस्तिमाल किया है क्यूंकि यह सेहत के लिए अच्छा होता है लेकिन अगर आपके पास मटका नहीं है तो आप फ्रिज के पानी या बर्फ का भी इस्तिमाल कर सकते हैं मसाला चास तैयार है आप इसे धनिया पत्ता या पुदीना पत्ते से गानिश कर सकते हैं उमीद है आपको यह रेसिपी पसंद आई फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ धन्यवाद उमीद है आपको यह रेसिपी पस्ट जड़ते हैं